Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि LOVE VIBRATION bhejne ka Sahi Tarika क्या है। मैंने LOVE VIBRATION के ऊपर एक पूरा सेपरेट वीडियो शेयर किया है जिसमें मैंने आपको सारे स्टेप्स क्लियरली बताए हैं। फिर भी इस टॉपिक पे कई सारे लोगों को बहुत डाउट था कि हम कैसे भेजें अपने पर्सन को LOVE VIBRATION, क्योंकि हमें क्लियर उसका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा और हमें ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि हम दोनों के बीच काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, तो क्या ये LOVE VIBRATION हमारे लिए वर्क करेगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि ये LOVE VIBRATION एक पावरफुल एनर्जी है और ये LOVE VIBRATION हमेशा वर्क करती है, चाहे आप दोनों के बीच कितनी भी प्रॉब्लम क्यों ना हो, बट ये लव की एनर्जी हमेशा अपना कमाल दिखाती है। और दूसरी बात, इस LOVE VIBRATION को bhejne ka Sahi Tarika क्या है? तो सबसे पहले एक बात समझ लीजिए कि जब भी हम किसी पर्सन को याद करते हैं तो हम उसकी एनर्जी के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, जैसे हम यूनिवर्स को याद करते हैं तो हम यूनिवर्स के साथ एक हो जाते हैं उस मोमेंट, वैसे ही जब हम किसी पर्सन को LOVE VIBRATION भेजते हैं तो हम उसकी एनर्जी के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। अगर आप सही तरीके से अपने पर्सन को LOVE VIBRATION भेजना चाहते हैं तो आपको ये ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि आपको उस पर्सन का पूरा चेहरा देखना है और उस पर्सन को कैसे वो स्माइल कर रहा है ये चीज़ देखनी। अगर ये कोई भी चीज़ें आपको नहीं दिखाई दे रही तो भी कोई बात नहीं, आपको बस उस पर्सन की आंखों में देखना है, आपको याद करने की कोशिश करना है आंख बंद करके कि उसकी आंखें कैसी हैं, क्योंकि आंखें ही रास्ता होती हैं दिल तक पहुंचने के लिए। जब आप उस पर्सन की आंखों में देख लेते हो और उसके बाद अपने दिल पर हाथ रख के उस पर्सन को LOVE VIBRATION भेजते हो तो आप उस पर्सन के साथ कनेक्ट हो जाते हो और वो पर्सन उस समय चाहे सो रहा हो, चाहे कोई भी काम कर रहा हो, चाहे टीवी देख रहा हो, चाहे और किसी पर्सन के साथ हो, फिर भी उस पर्सन के सामने आपका चेहरा याद आ जाएगा। वो कोई भी काम करता रहे फिर भी उसके मन में आपका ख्याल आ जाएगा। ये इतना पावरफुल है LOVE VIBRATION. और जब आप इस तरह से LOVE VIBRATION भेजते हो, उस पर्सन को याद करके उस पर्सन की आंखों में देखे, तब ये बहुत ज्यादा पावरफुली और अमेजिंगली वर्क करती है। और इनफैक्ट आपको इससे रिजल्ट भी बहुत जल्दी मिल जाता है, क्योंकि ये सबसे सेफ और पावरफुल तरीका है किसी भी पर्सन को LOVE VIBRATION bhejne का। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.